दोस्तों बड़ी खबर है, यहाँ पे देखेंगे बिहार कैबिनेट की तिथि एक बार फिर से घोषित कर दी गई है। कल यानी 20 जून 2024 बृहस्पतिवार 11 बजे से बिहार कैबिनेट की बैठक होने जा रही है, जिसमें देखेंगे काफ़ी सारे विभाग के कर्मचारी को लाभ देखने को मिलेगा। आगे आप लोग समझ लेंगे संभावित जो डिपार्टमेंट है। और बाकी यहाँ आप देखेंगे अभी बिहार में काफ़ी सारे विभाग में आउटसोर्सिंग पे कर्मचारी कार्यरत है। इसके लेकर यहाँ पे देखेंगे 17 जून 2024 का ये पेपर कटिंग है और इसमें जानकारी दी गई है कि जो आउटसोर्सिंग पे कार्यरत है उसे न्यूनतम मजदूरी तय किया जाए। इसके लेकर बिहार गजट में भी लेटर प्रकाशित किया गया था और काफ़ी सारे विभाग में जो है न्यूनतम मजदूरी तय भी हो गया है। इक्कीस हज़ार न्यूनतम मजदूरी मंथली का इक्कीस हज़ार होता है, समझ सकते हैं। आगे आप लोग इस पेपर कटिंग के माध्यम से भी आगे डिटेल में समझ लेंगे। बाकी यहाँ पे देख लेंगे कल यानी 20 जून 2024 का जो बिहार कैबिनेट की बैठक होने जा रही है तो कौन-कौन से विभागों के कर्मचारी को लाभ देखने को मिलेगा, आगे फाइनली आप लोग लिस्ट देख लेंगे। आगे चौवालीसों डिपार्टमेंट की हम चर्चा करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं आगे की जो कैबिनेट बैठक होने जा रही है तो कल कौन-कौन से विभागों के कर्मचारी को लाभ देखने को मिलेगा, आगे आप लोग समझ लेंगे। यहाँ पर देखेंगे कल का जो कैबिनेट बैठक होने जा रही है काफ़ी महत्वपूर्ण बैठक होंगे। जैसे यहाँ देखें स्वयंसेवक काफ़ी दिनों से भटक रहे हैं, इसके लेकर भी कल कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिल सकती है। उसके बाद रसोईया देखेंगे, रात्रि प्रहरी, वार्ड सचिव, किसान सलाहकार, आशा ममता, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, डाटा एंट्री ऑपरेटर, Beltron के कर्मचारी बहुत जल्द बड़ी आंदोलन की तैयारी कर रही है। जल्द ही ये महाधरना प्रदर्शन करेंगे, अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन। इसका एक ही मांग है सेवा समायोजन, आउटसोर्सिंग को समाप्त करके इसे संविदा पे रेगुलर किया जाए। और यहाँ पे देखेंगे जल संसाधन विभाग के कर्मचारी, पंचायत कार्यपालक सहायक, बिजली विभाग के मानव बल, बिहार पुलिस के चालक, होमगार्ड, रक्षा दल, ICT instructor, PHD pump operator, पुराने वार्ड सचिव, शिक्षा प्रेरक, स्कूल सफाई कर्मचारी, एनएचएफ के स्टाफ, एनएचएफ के तहत काफ़ी सारे स्टाफ कार्यरत है, जिसमें काफ़ी सारे कर्मचारी का सैलरी भी बढ़ोतरी हो चुकी है। उसके बाद यहाँ देखेंगे वित्त रहित शिक्षा, समावेशी शिक्षक, वित्त रहित शिक्षक, लोक शिक्षक और उर्मिला से काफ़ी सारे कर्मचारी कार्यरत है आउटसोर्सिंग पे। उसके बाद यहाँ देखेंगे ग्राम कचहरी के सचिव, जीविका केडर, चौकीदार, दफादार, ग्राम कचहरी के न्याय मित्र, ग्रामीण आवास सहायक। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे समाज कल्याण मित्र, पंचायती राज विभाग, कल्याण मित्र, पंचायती रोजगार विभाग। उसके बाद यहाँ पे ग्रामीण विकास विभाग, बिजली विभाग के पीएचडी पंप ऑपरेटर, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में जो अभी चकबंदी के कार्य कर रहे होंगे, आईटी ऑपरेटर, आईटी बॉय, लेखा सहायक प्रोग्रामर, सामुदायिक कार्यकर्ता, सहायक इंजीनियर, आयुष चिकित्सक, अमीन जो अभी संविदा पे कार्यरत है, नियमित जनरेटर चालक, पंचायत तकनीकी सहायक, टोला सेवक, आईटी मैनेजर, व्यवसाय अनुदेशक, कॉन्ट्रैक्ट लेक्चर, भ्रमणशील पशु चिकित्सक पदाधिकारी, प्रखंड पशुपालन पदाधिकारी, इंदिरा आवास सहायक। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तकनीकी प्रबंधक, प्रयोगशाला सहायक, कार्यक्रम पदाधिकारी, सुपरवाइजर, वैज्ञानिक सहायक, वन श्रमिक, कृषि विशेषज्ञ, जिला प्रोबेशन अधिकारी, AYUSH doctor, veterinary doctor, nursing staff, आशुलिपिक प्रोग्रामर। इसमें 44 प्लस डिपार्टमेंट की हम चर्चा किया और इसमें काफ़ी सारे ऐसे कर्मचारी हैं जो कल के कैबिनेट के लिए बहुत ही संभावित है। इसमें काफ़ी सारे कर्मचारी को लाभ देखने को मिल सकता है। बने रहिए चैनल पे, कल जैसे ही मीटिंग समाप्त होता है तो जो भी मतलब कर्मचारी को लाभ देखने को मिलेगा सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से जानकारी मिल जाएंगे। बाकी आप लोग आगे देख लेंगे जो अभी आउटसोर्सिंग पे कार्यरत होंगे तो पेपर कटिंग के माध्यम से क्या जानकारी दी गई है आगे आप लोग समझ लेंगे। यहाँ पे देखेंगे जानकारी दी गई है श्रम विभाग से और यहाँ पे देखिए जानकारी दी गई है सभी विभागों के और जिला अधिकारियों को पत्र लिखा है और इसमें जानकारी दी गई है कि आउटसोर्सिंग पे कार्य करने वाले को न्यूनतम मजदूरी हुई अनिवार्य, मतलब आप लोग का जो न्यूनतम मजदूरी होना चाहिए वो तय की गई है। यहाँ पे देखेंगे श्रम संसाधन विभाग ने सभी विभाग के सचिव को पत्र लिखकर सुनिश्चित करने को कहा है कि सरकारी विभागों में आउटसोर्सिंग पे कार्य करने वाले कर्मियों को अनिवार्य रूप में न्यूनतम मजदूरी मिले। विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर बी राजेंद्र ने सभी विभागों को अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव व सचिव के साथ डीएम को पत्र लिखा गया है और पत्र में स्पष्ट किया गया है कि सरकार के कई विभाग, समितियों, बोर्ड एवं आयोगों में बड़ी संख्या में आउटसोर्सिंग एजेंसी या संवेदकों के माध्यम से श्रमिकों से कार्य लिया जा रहा है, लेकिन उन्हें न्यूनतम मजदूरी भी नहीं मिल रही है। हाल ही में दिख, दिखने को मिला है कि विभिन्न श्रम संगठन द्वारा कई बार विभाग में संज्ञान लिया गया है कि इन आउटसोर्सिंग एजेंसियों या संवेदकों द्वारा श्रम कानूनों का समुचित ढंग से अनुपालन नहीं किया जा रहा है। साथ ही प्रधान सचिव और यहाँ देखिए नियोजकों द्वारा इसकी निगरानी नहीं की जा रही है। इन समस्याओं को देखते हुए सभी नियोजकों और आउटसोर्सिंग एजेंसियों या संवेदकों द्वारा प्रमुख श्रम कानूनों का अनुपालन जरूरी है, वरना इसका लाइसेंस रद्द किया जाएगा और उसे काम वापस लेने का निर्देश विभाग को दे दी जाएगी। तो इसमें देखेंगे डॉक्टर बी राजेंद्र प्रसाद की ओर से बहुत ही बड़ी घोषणा की गई है कि अभी जो आउटसोर्सिंग से मतलब काफ़ी सारे एजेंसी से आउटसोर्सिंग पे कार्यरत है तो उसे न्यूनतम मजदूरी भी नहीं मिल रहा है। तो इसके लेकर सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिख के सूचना दिया है कि इसे न्यूनतम मजदूरी तय किया जाए। तो कहीं ना कहीं बड़ी खबर है जो अभी आउटसोर्सिंग पे कार्यरत है, आप लोग के हित में काम हो रही है। और बाकी यहाँ पर देखेंगे वैकेंसी को लेकर जानकारी दी गई कि अगले माह में तीन माह में यहाँ पे समझ सकते हैं अगले तीन महीना में एक पॉइंट निन्यानवे यानी दो लाख समझ सकते हैं मार्च तक 2025 तक में इतना लाख नौकरियां देंगे, मतलब समझ सकते हैं मार्च से पहले 2 लाख वैकेंसी जो है आने वाले है। इसमें जो आप लोग जो भी मतलब यहाँ पे समझ सकते हैं जो भी पद के लिए एलिजिबल होंगे, इसके लेकर हम पिछले वीडियो में जानकारी दिए होंगे कौन सा विभाग में कितना सीट खाली है और कौन-कौन से पदों की वैकेंसी आएगी। आप पिछले वीडियो को जाकर देख सकते हैं और उस पद के लिए आप आज से ही तैयारी में लग जाइए, क्योंकि काफ़ी बड़ी संख्या में जो है वैकेंसी आने वाली है। और यहाँ पे देखेंगे माननीय मुख्यमंत्री द्वारा एक घोषणा पत्र भी जारी किया गया है, यहाँ पे समझ सकते हैं। और इसमें साफ तौर पे जानकारी दी गई है रोजगार और नौकरी को लेकर। यहाँ पे समझ सकते हैं जानकारी दी गई है 15/12/2020 से लागू सात निश्चय दो अंतर्गत मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने 10 लाख सरकारी नौकरी और 10 लाख रोजगार देने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इस संबंध में मुख्यमंत्री ने उप मुख्यमंत्री संबंधित विभागों के मंत्रीगण, मुख्य सचिव, संबंधित विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव के साथ बैठकर आगामी एक वर्ष के लक्ष्य प्राप्ति हेतु बचे हुए नौकरी एवं रोजगार देने को काम को लेकर कार्य योजना बनाकर मिशन मोड में पूर्ण करने का निर्देश दिया है। यहाँ पे समझ सकते हैं जानकारी दी गई है कि अभी तक में 5,16,000 लोगों को सरकारी नौकरी दी चुकी है और इसके लेकर अतिरिक्त 1,99,000 सरकारी नौकरी से संबंधित नियुक्ति हेतु प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है। अगले 3 महीने के अंदर नियुक्ति पत्र वितरित करने का लक्ष्य रखा गया है। और यहाँ पे देखिए नियुक्ति करने वाले विभिन्न आयोगों में 2,11,000 नई हेतु अधियाचना भेजी जा चुकी। मतलब समझ सकते हैं अभी पिछले वीडियो में जानकारी दिए होंगे कि बिहार में टोटल 4,76,000 ऐसे कुल पद खाली है, जिसमें यहाँ पे समझ सकते हैं 1,99,000 कुल नियुक्ति पत्र यहाँ पे वितरण करने वाले हैं। बाकी जो 2 लाख यहाँ पे समझ सकते हैं 2,11,000 नया अभी बाकी है सीट खाली, उस पर जल्द ही बहाली शुरू करेंगे। इसके लेकर यहाँ पे जानकारी दी गई। कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। विधानसभा से पहले जितने भी अभी संविदा आउटसोर्सिंग पे कार्यरत है तो कहीं ना कहीं आप लोग को बड़ी लाभ देखने को मिल सकता है। बने रहिए चैनल पे। जैसे ही कल कैबिनेट की बैठक समाप्त होती है तो जो भी निर्णय होंगे आप लोग इस चैनल के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। और भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।